हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है फ्रेंड्स आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की रीडिंग में फ्रेंड्स हम चेक कर रहे हैं कि जिनसे आप बेहद प्यार करते हैं वो आपको अर्जेंटली अभी इसी वक्त जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं क्या कहना चाहते हैं। रीडिंग टाइमलेस है, टाइम की कोई भी लिमिट नहीं है, जनरल है, कलेक्टिव है, सभी साइन, सभी जेंडर, सभी रिलीजन, सभी कास्ट के लोग, सभी ह्यूमंस इस रीडिंग को ओपन माइंड के साथ चेक कर सकते हैं। प्रॉपर एनर्जी एक्सचेंज करने के लिए वीडियो को लाइक करें एंड अपने पर्सन को विजुलाइज करें। प्लीज़ डिवाइन यूनिवर्स बताएं मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स के पर्सन्स उन्हें अर्जेंट बेसिस पर बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंटली क्या मैसेज देना चाहते हैं। कार्ड आया है द एम्परर। वो आपकी तरफ एक्शन लेना चाहते हैं। अगर अभी तक अपने ईगो, अपनी अहंकार, अपने एटीट्यूड या अपने, अगर मैं बात बोलूँ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, इन सब की वजह से वो एक्शन नहीं ले पा रहे थे एंड स्टक थे किसी सिचुएशन में, लेकिन अब वो आपको कहना चाहते हैं कि वो इस कनेक्शन में एक्शन लेना चाहते हैं। द हायरोफेंट, वो आपके साथ शादी करना चाहते हैं, वो आपके साथ रीयूनाइट होना चाहते हैं। डेथ का कार्ड है। अगर आप लोगों का सेपरेशन चल रहा है तो डेफिनेटली वो सेपरेशन को ओवर करके आपके साथ रिकन्सिलेशन करना चाहते हैं। आप दोनों के लव एंड रिलेशनशिप को दोबारा से शुरू करना चाहते हैं। द फूल की एनर्जी है, वो आपके साथ एक रोमांटिक साइकिल शुरू करना चाहते हैं। इस रिश्ते पर दोबारा से ट्रस्ट रखना चाहते हैं, इस रिश्ते को एक नया मौका देना चाहते हैं और आपके लिए इस रिश्ते के लिए सुधरना चाहते हैं, अपनी गलतियों को सुधारना चाहते हैं एंड इम्प्रूव होकर आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं। बॉटम ऑफ डेक है द मैजिशियन। मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन ने अभी तक बहुत आ, अपनी ही अपनी चलाई है इस कनेक्शन में, लेकिन अब आपके पर्सन आपकी सुनना चाहते हैं, आपको अच्छे से समझना चाहते हैं, आपको अच्छे से जानना चाहते हैं और डेफिनेटली इस रिश्ते में अबंडेंस, ग्रोथ एंड स्टेबिलिटी चाहते हैं। कुछ नंबर और डेट्स यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट हैं, four twenty two, thirteen, thirty one, five fourteen, twenty three, four, one nineteen, twenty eight, ten. ये नंबर या ये डेट्स आप में से कई लोगों के लिए प्रोमिनेंट एंड इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। अब मैं क्लैरिफाई कर रही हूँ उन कार्ड्स को। एम्परर क्यों आया है? प्लीज़ यूनिवर्स बताएं एम्परर क्यों आया है, एम्परर एनर्जी किस लिए आई है। ओम नमः शिवाय। एम्परर एनर्जी है नाइन ऑफ पेंटिकल्स के साथ। दैट मीन्स उन्हें पता है कि आप उनका बहुत टाइम से इंतज़ार कर रहे हो और फाइनली अब आपका इंतज़ार वो ख़त्म करना चाहते हैं और उनके जिस भी एक्शन का आपको बेसब्री से वेट है, इंतज़ार है, वो एक्शन फाइनली वो लेना चाहते हैं। द मैजिशियन यहाँ पर भी है, द मैजिशियन यहाँ पर भी है, एनर्जी बार बार सेम आ रही है। डेफिनेटली अब वो आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, इस रिश्ते की ग्रोथ को मैनिफेस्ट कर रहे हैं एंड आपके लिए वो एक्शन लेना चाहते हैं जिसका आप बहुत टाइम से वेट कर रहे हो। आपको कॉल टेक्स्ट मैसेज करना चाहते हैं, आपके कनेक्शन में आना चाहते हैं और आपके लिए एक सॉलिड एक्शन लेना चाहते हैं। टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉन की एनर्जी बहुत प्रोमिनेंट है। नाइन एटीन ट्वेंटी सेवन नंबर या ये डेट्स आप लोगों के लिए बहुत प्रोमिनेंट हो सकती हैं। द हायरोफेंट क्यों आया है, प्लीज़ डिवाइन बताएं, हायरोफेंट क्यों आया है? ओम नमः शिवाय, ओम साई राम, द एम्प्रेस। डेफिनेटली आपके साथ वो रीयूनियन करना चाहते हैं, आपके साथ वो वेडिंग करना चाहते हैं, लाइफ लॉन्ग कनेक्शन में बंधना चाहते हैं, हमेशा निभाने वाले रिश्ते में बंधना चाहते हैं और डेफिनेटली आपके लिए एक सॉलिड एक्शन लेना चाहते हैं। आप में से कई लोग स्पिरिचुअल जर्नी में, सोलमेट्स में, कनेक्शन में, ट्विन फ्लेम कनेक्शन में हो सकते हो और डेफिनेटली अब आपके पर्सन अवेयर और अवेकन्ड हो चुके हैं about this journey, about this connection and अब आपके पर्सन बाय हार्ट आपके साथ वेडिंग या फिर आपके साथ रीयूनियन करना चाहते हैं। बॉटम में देखते हैं क्या है, सेलिब्रेशन का कार्ड है, थ्री ऑफ कप्स। सो अगर आप वेट कर रहे हो उनके साथ एंगेजमेंट का या फिर एंगेजमेंट के ऑफर का या फिर रिंग सेरामनी का, तो मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट एक्शन उनका आपको मैरिज का प्रपोजल देना होगा, रीयूनियन का प्रपोजल देना होगा, आपके साथ एंगेजमेंट, वेडिंग या फिर रीयूनियन करना होगा। आपके पर्सन आपके साथ डेट पर जाना चाहते हैं, आपके साथ रोमांटिक पलों को स्पेंड करना चाहते हैं, आपके साथ डांस करना चाहते हैं, आपके साथ रोमांस करना चाहते हैं, आपके लिए प्रेयर्स और मैनिफेस्टेशंस कर रहे हैं, आपको अपने मन का पूरा हाल बताना चाहते हैं, आप दोनों के बीच में जो भी नेगेटिविटी है उसको रिमूव करना चाहते हैं, इस कनेक्शन में रीयूनियन एंड वेडिंग चाहते हैं और डेफिनेटली वो एक्शन लेना चाहते हैं जिसका आप बहुत टाइम से वेट कर रहे हो। फाइनली आपका इंतज़ार ख़त्म कर देना चाहते हैं और आपको अपनी रानी, आपको अपना राजा बनाना चाहते हैं। डेथ क्यों आया है, प्लीज़ डिवाइन यूनिवर्स बताइए डेथ क्यों आया है। सो, हम चेक कर रहे हैं फ्रेंड्स, डेथ क्यों आया है, डेथ को क्या क्लैरिफाई करता है, लेट्स चेक किस चीज़ का एंड हो रहा है। नाइन ऑफ कप्स, मतलब अगर अभी तक आपके पर्सन चीज़ों को ग्रांटेड ले रहे थे और उन्हें लग रहा था कि सब कुछ उनके हाथ में है, चाहे वो एक्शन लें चाहे वो एक्शन ना लें, तो अब उन्हें समझ में आ चुका है बॉटम में द चैरियट कि उन्हें एक्शन लेना होगा। तो उनके एक तरह से देखा जाए तो अगर मैं एंडिंग की बात करूं तो उस मेंटालिटी की एंडिंग हो रही है जिसमें उन्हें लगता था कि इस कनेक्शन में वो एफर्ट लगाएं चाहे ना लगाएं, नो मैटर, बट ये कनेक्शन कहीं नहीं जाएगा। उस सोच का एंड हो रहा है।
तो डेफिनेटली अगर आप लोग सेपरेशन में हैं तो उस सेपरेशन का भी एंड होता हुआ दिखाई देता है। आपके पर्सन को समझ में आ चुका है कि चीज़ें फॉर ग्रांटेड कभी नहीं रहेंगी और अगर वो इस कनेक्शन को बाय हार्ट चाहते हैं, जो कि डेफिनेटली चाहते हैं, तो उन्हें एक्शन लेना होगा, थिंग्स को बैलेंस करना होगा, एफर्ट्स लगाने होंगे। एंड डेफिनेटली जो अभी तक वो बड़े आराम से अपने कंफर्टेबल जोन में बैठे हैं, उस कंफर्ट जोन से उनको बाहर निकलना होगा एंड इस रिश्ते के लिए वर्क करना होगा, इस रिश्ते के लिए एफर्ट्स लगाने होंगे। प्लीज़ डिवाइन बताएं द फूल क्यों आया है, कौन सी जर्नी शुरू करना चाहते हैं वो आपके साथ, क्या है फूल? फोर ऑफ वैंड्स का कार्ड है, रीयूनियन का कार्ड है। कितनी सारी रीडिंग्स में रीयूनियन की एनर्जीज आ रही हैं। आप में से बहुत सारे लोगों के रीयूनियन या तो ऑलरेडी हो चुके हैं या बहुत जल्द होने वाले हैं एंड आपको सिग्नल्स मिलने शुरू हो गए हैं। अगर ऐसा है गाइस तो please mention it in the comment box, because बहुत सारे लोगों को मोटिवेशन मिलता है और डेफिनेटली वो भी कॉन्फिडेंट होते हैं कि उनका भी रीयूनियन एंड वेडिंग जल्दी होगी। तो डेफिनेटली मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि वो आपके साथ रीयूनियन करना चाहते हैं, वो आपके साथ वेडिंग करना चाहते हैं। फैमिली के अगेंस्ट जाकर भी अगर एक्शन लेना पड़े तो कहीं ना कहीं वो लेने को रेडी हो चुके हैं और वो बाय हार्ट चाहते हैं इस कनेक्शन में आगे बढ़ना, एक्शन लेना, बैलेंस मेंटेन करना, इक्वल गिव एंड टेक रखना और एफर्ट्स लगाना। Nine eighteen twenty seven three twelve twenty one thirty four twenty two thirteen thirty one कई लोगों के लिए इंपॉर्टेंट डेट्स या नंबर्स हो सकते हैं। Cancer, Pisces, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius and Taurus, Virgo, Capricorn सभी एनर्जीज यहाँ पर हैं, लेकिन Taurus, Aries, Scorpio and Virgo energy काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट है। प्लीज़ डिवाइन बताएं द मैजिशियन क्यों आया है? मैजिशियन तो दो दो बार इस रीडिंग में आया है, क्या हो रहा है? मैजिशियन क्या है? ट्रिकी क्या है यहाँ पर? मैजिशियन ये है यहाँ पर king of wands and bottom में है हमारा द मैजिशियन। वाओ, मैजिशियन को मैजिशियन ही क्लैरिफाई कर रहा है। दैट मीन्स आपके पर्सन के जो ट्रिक्स थे, ओवर स्मार्टनेस थी, ओवर कॉन्फिडेंस था, ईगो था, एटीट्यूड था, वो सब टूट रहा है फाइनली। फाइनली उनको आपकी केयर हो रही है, उनको आपकी फ़िक्र हो रही है। वो इस कनेक्शन में एक्शन लेना चाहते हैं, आपको बहुत ज़्यादा स्टॉक कर रहे हैं, आपके लिए प्रेयर्स कर रहे हैं, मैनिफेस्टेशंस कर रहे हैं, इस कनेक्शन में एफर्ट्स लगाना चाहते हैं और अब आपको फाइनली पाना चाहते हैं। तो एनर्जीज बहुत पॉजिटिव है, रीयूनियन एंड वेडिंग की एनर्जी है, बहुत बड़ा रीयूनियन एंड वेडिंग होने वाला है बहुत सारे लोगों का। कुछ लोगों की सीक्रेट एंड कोर्ट मैरिज या फिर सीक्रेट रीयूनियन भी हो सकता है, हो सकता है फैमिली से दूर जाकर आप लोग कहीं रहने लगें, ऐसी पॉसिबिलिटी भी है। प्लीज़ डिवाइन यूनिवर्स बताएं कि इनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। मैसेजेस तो हमने देख लिए कि रीयूनियन चाहते हैं, क्या ये रीयूनियन कर भी पाएंगे या नहीं। तो कार्ड है फोर ऑफ कप्स, नेक्स्ट कार्ड है हमारा three of cups and bottom में है हमारा, अगर मैं बॉटम की एनर्जी चेक करूँ तो थ्री ऑफ पेंटिकल्स, जो कि ये बताता है थ्री के बाद फोर नंबर का कार्ड आ रहा है कि डेफिनेटली ये वन स्टेप तो आगे बढ़ेंगे, वन स्टेप तो ये आगे बढ़ेंगे। एंड मैं ये भी देख पा रही हूँ कि इनको आपके अलावा कोई और प्रपोजल, कोई और ऑफर पसंद नहीं आ रहा है और इनकी फैमिली भी अगर इन्हें कुछ समझाने की कोशिश कर रही है तो ये आपके अगेंस्ट अब कुछ नहीं सुनना चाहते। तो within three to four months आप में से बहुत सारे लोगों का रीयूनियन एंड वेडिंग हो सकती है या फिर फाइनली फिक्स हो सकती है। मीन वाइल आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है अगर मैं चेक करूं तो आपके लिए गाइडेंस है कि आप अपने आसपास के लोगों से बना के चलिए, अपने करियर पे फोकस कीजिए एंड किसी से भी अननेसेसरीली आर्ग्यूमेंट्स में मत पड़िए। द फूल यहाँ पर भी है, द फूल यहाँ पर भी है। सिमिलर कार्ड्स आते हैं जो कि सेम एनर्जीज को बार बार बताते हैं। यहाँ पे फूल आपको बताना चाह रहा है कि कहीं ना कहीं आपको पैशनेट रहने की ज़रूरत है, पॉजिटिव रहने की ज़रूरत है, ऑप्टिमिस्टिक रहकर कॉन्फिडेंट रहने की ज़रूरत है कि अब आपके लाइफ में दुख का फेज़ ख़त्म हो रहा है और फाइनली सब कुछ अच्छा होगा। अब मैं लव ओरेकल डेक से चेक कर लेती हूँ कि आपके पर्सन के लव और प्यार भरे मैसेजेस आपके लिए क्या हैं। ओम नमः शिवाय, ओम साई राम। तो फर्स्ट मैसेज है सेरेंडिपिटी। डेफिनेटली आपके पर्सन अगर आप रिकन्सिलेशन का वेट कर रहे हैं तो उन्होंने भी डिवाइन को सरेंडर कर दिया है और अब वो इस कनेक्शन में एक्शन लेना चाहते हैं और आपके साथ रिकन्सिलेशन करना चाहते हैं। कमिटमेंट, अगर आपको वेट है उनकी कमिटमेंट का बहुत टाइम से तो अब वो आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं। कमिटमेंट की एनर्जी है, रिकन्सिलेशन की एनर्जी है। वन वन कार्ड हो या फिर बॉटम से चेक कर लेते हैं। द सिल्वर वाटरफॉल, डेफिनेटली आप दोनों का कनेक्शन को डिवाइन की ब्लेसिंग्स मिल रही हैं, भरपूर ब्लेसिंग्स मिल रही हैं एंड अब आगे आप दोनों का फ्यूचर बहुत ब्राइट है। आप दोनों एक दूसरे के साथ डिवाइन की अंडर ब्लेसिंग्स बहुत इंजॉय करोगे, एक दूसरे के साथ बहुत ही खुशी वाले पलों को स्पेंड करोगे एंड एक दूसरे के साथ हैप्पी जर्नी आगे की गुजारोगे। तो definitely tough phase, rough tough cycles आपके लाइफ में ओवर हो रहे हैं और फाइनली रीयूनियन है और डिवाइन की भरपूर अलॉट ऑफ ब्लेसिंग्स हैं आप दोनों के रिश्ते पर, आप दोनों के कनेक्शन पर। Thank you so much for watching friends. If you like, don't forget to thumbs up and share this in your group. May God bless you. Take care. अभी के लिए इतना ही। For more clarity you can book your personal paid readings too, जिसकी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। Bye for now, have a good day and take care.